हेलो दोस्तों, welcome to the HR classes. मैं PRIYANKA। हम CTET के लिए जो सीरीज़ कर रहे हैं, अपनी CTET के लिए जो सीरीज़ कर रहे हैं उसी में अगला प्रैक्टिस सेट करेंगे। तो आज का प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करेंगे। किसका है ये? जीएस का होगा। जीएस का प्रैक्टिस सेट होगा। स्टार्ट करेंगे आज का प्रैक्टिस सेट और वीडियो को लास्ट तक देखना है, पूरा क्लास को अंत तक देखना है। आपको ये पेपर में, CTET के पेपर में, जीएस के पोर्शन में, CTET के पेपर में, जीएस के पोर्शन में देखने को ज़रूर मिल जाएगा। तो इसको एक बार ज़रूर देखें और आप के साथ ही जो भी दोस्त पेपर देने वाले हैं उनके पास इसको शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बताएँ कि क्लास कैसी लगी। तो स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। निम्नलिखित में से कौन सा चाँद की सतह की विशेषताओं के बारे में सबसे अच्छा वर्णन करता है? मतलब ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको ये बताना है कि जो चाँद पर हमें, चाँद की जो सतह है उस पर कौन सी चीज़ देखने को मिलती है, उसकी चाँद की विशेषता इनमें से है क्या। तो सबसे अच्छी जो विशेषता चाँद की बताई जाएगी वो ऑप्शन देखना है क्या है। पानी नहीं है, पर्याप्त हवा, ऊँचे पहाड़ नहीं, पहाड़ हैं, पा, ने, पानी नहीं, गहरे गहरे गड्ढे होने चाहिए यहाँ, गहरे गड्ढे, ऊँचे पहाड़, यही राइट आंसर होगा। क्या है, जो चाँद है, चाँद पर क्या है, पानी नहीं मिलता है, चाँद पर पानी नहीं है, लेकिन गहरे गड्ढे, गहरे गड्ढे और ऊँचे पहाड़ मिलते हैं, ऊँचे पहाड़ मिलेंगे। तो क्या होगा राइट आंसर? सोलह का राइट आंसर जो होगा वो होगा बी, यानी ख। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह। और एक और बात बता दूं, जो पिछली हमारी क्लास थी उसमें मैंने आपको एक नाम बताया था, नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा जो है वो हमारे भाला फेंक से संबंधित हैं। किससे? भाला फेंक से। वो भारत उत्तोलक नहीं है, क्या है, भाला फेंक से संबंधित है। तो उसको ज़रा करेक्ट कर लीजिएगा, उसमें वो गलत हो गया था, भारत उत्तोलक नीरज चोपड़ा नहीं है। तो आगे देखते क्वेश्चन नंबर सत्रह। आरती एक पोस्टर पर एक बीमारी, आरती एक पोस्टर देखती है, उस पर एक बीमारी, इस पर डेंगू और जापानी मस्तिष्क ज्वर की रोकथाम से संबंधित निम्नलिखित सावधानियां पड़ती है। तो इसमें से आपको बताना है, इन चार ऑप्शंस में से बताना है कि कौन सी किसके लिए डेंगू और जो मस्तिष्क ज्वर, है उसके लिए कौन सी ये इनमें से चार जो सावधानियां हैं, चारों में से एक सावधानी बतानी है कि कौन सी सावधानी सबसे अच्छी होगी। अपने आसपास पानी को जमा ना होने दें, ये बिल्कुल राइट है। इससे क्या है, मच्छर पनपते हैं, गंदगी होती है, तो अपने आसपास क्या है, पानी को जमा ना होने दें। पानी के बर्तन, कूलर और टंकियों को साफ रखें, बिल्कुल सही है। हमारे आसपास जो पानी के बर्तन होते हैं, कूलर होते हैं, टंकियाँ होती हैं, उनमें पानी भरा रहता है, उसको क्या है, साफ सुथरा और टाइम टाइम पर उन्हें साफ करते रहना चाहिए। स्वयं के बचाव के लिए जाली का प्रयोग करें, बिल्कुल सही है। मच्छर जब हम सोते हैं तो क्या है, एक वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मच्छरदानी, उसको लगाकर सोते हैं, किसके लिए, मच्छरों के बचाव के लिए, जिससे डेंगू का खतरा कम होता है। तो उपयुक्त जो सारे कथन है वो क्या है, हमारे सत्य होंगे, सभी कथन सत्य होंगे। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर क्या होगा, डी। क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर होगा डी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन से शब्द समूह आपस में निकटतम रूप से संबंधित हैं? इनमें सम, समूह दिया हुआ है, जैसे रीजनिंग का क्वेश्चन समझ लीजिए एक तरीके का। तो इनमें से बताना है कि आपस में कौन सा जो समूह है वो आपस में जुड़ा हुआ है, आपस में संबंधित है। लोह, मलेरिया, एनीमिया, रक्त, लोह, हीमोग्लोबिन, एनीमिया और आंवला। देखो ये कुछ कुछ लग रहा है, क्या है हमारा जो हीमोग्लोबिन की कमी से क्या होता है, हमारा एनीमिया रोग होता है। हीमोग्लोबिन की कमी से क्या होता है, एनीमिया रोग होता है, यानी जो खून की कमी से क्या होता है, हमारा एनीमिया रोग होता है। और आंवला में हमें क्या पाया जाता है, लोहा पाया जाता है, आयरन मिलता है। किसमें, आंवला में। तो आंवला में क्या होता है, लोह होता है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, बी। क्या होगा, बी। कैसे, हीमोग्लोबिन किसकी कमी से मतलब हीमोग्लोबिन की कमी से क्या एनीमिया रोग होता है। और आंवला, आंवले में क्या पाया जाता है, आयरन पाया जाता है या लोहा पाया जाता है। तो क्या होगा, क्वेश्चन नंबर अठारह का जो आंसर होगा वो डी होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अभिभावक शिक्षक अंतःक्रियाओं को उपलब्ध कराने का मुख्य उद्देश्य है। जल्दी आंसर कीजिए। जैसे हमारे स्कूलों में होती है पीटीएम, पीटीएम, इसको उपलब्ध कराने का सबसे जो अच्छा तरीका इनमें से चारों में से कौन सा हो सकता है, उसका आंसर आपको करना है। तो जल्दी आंसर कीजिए। इनके बीच में जो अंतर क्रियाओं को उपलब्ध कराने का उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य जो होना चाहिए वो क्या होगा, तो जल्दी आंसर कीजिए, क्या होगा इसका आंसर।
पुनर्वलन और सुधार के लिए बच्चे की योग्यता और कमजोरियों के बारे में चर्चा करना, एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध विकसित करना। देखो ये ऑप्शन कुछ ठीक नहीं है क्योंकि इनके बीच में सामाजिक संबंध उपलब्ध कराने का मतलब ही क्या पड़ता है। एक दूसरे की कमियों को उजागर करना, शिक्षक अभिभावक की कमी और अभिभावक शिक्षक की कमियों की जानकर उसे सिर्फ बच्चे से मतलब है, ना कि एक दूसरे से। विद्यालय में हो रहे क्रियाकलापों के बारे में जानकारी को साझा करना, विद्यालय में कौन-कौन से कार्य हो रहे हैं इसका जो अभिभावक है उनसे कोई भी लेना देना नहीं है, तो उनसे इसका कोई मतलब नहीं पड़ता। तो सो जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा, क्वेश्चन नंबर ए होगा। क्या होगा, पुनर्वलन और सुधार के लिए बच्चे की योग्यता और कमजोरियों के बारे में चर्चा करना। माँ बाप उसकी कमजोरी शिक्षक को बताएंगे और शिक्षक उसकी कमजोरी बच्चे को कि ये ऐसे गलती करता है, और बच्चा माँ बाप ऐसे बताएं कि ये घर पर इतना पढ़ता है। पीटीएम में यही सब होता है, बताते हैं बच्चे को कि आपके बच्चे ने ऐसा प्रोग्रेस किया है, आपके बच्चे का रिजल्ट ऐसा आया है। तो क्या होगा राइट आंसर ए, उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा, ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस, यह पढ़ाते समय कि कुछ समय के लिए खाद्य पदार्थों को किस तरह ताज़ा रखा जा सकता है। राधा अपनी कक्षा में निम्नलिखित अनेक तकनीकी तकनीकी की परिगणना करती है। मतलब वो पढ़ा रही है कि खाद्य पदार्थों को कैसे ताज़ा रख सकते हैं, तो इसके लिए राधा अपनी कक्षा में किन तकनीकियों की परिगणना करती है, देखते हैं। उस कटोरी में रखती है तथा कटोरी को एक खुले बर्तन में रख देती है, उसे ठंडा पानी, जिसमें ठंडा पानी है, मतलब उसे कटोरी में रखती है। कोई ऐसा ची, कोई ऐसी चीज़ है जिसे कटोरी में रखती है तथा कटोरी को एक खुले बर्तन में रखकर, खुले बर्तन में रखकर जिसमें ठंडा पानी है, ठीक है। ये किसकी हो सकती है, इसका कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताइए कि किसके लिए बोल रही है। उसे कटोरी में रखती है तथा कटोरी में, कटोरी को खुले बर्तन में रखकर जिसे ठंडे पानी में रखती है, ठीक है। उसे एक गीले कपड़े में लपेट देती है, उसे धूप में खुला फैला देती है, उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काटती है और अंधेरे रख, अंधेरे में रख देती है। तो इसमें अभी नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं कि उसमें पूछा क्या है, देखो उपयुक्त बी, बी यानी ये, ये नहीं खा वाला जो होगा, ये उसे गीले कपड़े में लपेट देती है। उपयुक्त तकनीकी वी के लिए निम्नलिखित किस खाद्य पदार्थ की ओर संकेत कर रही है? मतलब जो बी ऑप्शन दिया हुआ है, इसके लिए आपको बताना है कि ये कौन सी चीज़ है और इसके लिए कौन सी चीज़ या इनमें से चारों में से सही सटीक बैठेगी, तो कौन सी होगी? क्या है, उसे गीले कपड़े में लपेट देती है। तो जो हमारा हरा धनिया होता है, अगर हम उसको गीले कपड़े में लपेट कर रखते हैं तो क्या है, वो खराब नहीं होता है। क्या होगा? हरा धनिया, हरा धनिया। राइट आंसर क्या होगा हमारा? बी। क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को प्रकरण प्रकरण पढ़ाते समय शिक्षिका यह समझाने के लिए अन्य को उदाहरण देती है कि घर्षण हमारे लिए कई तरीकों से उपयोगी है। उसके द्वारा दी गई निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? मतलब आपको बताना है कि एक शिक्षिका है जो कक्षा पाँच में पढ़ा रही है, वो क्या है, घर्षण पढ़ा रही है। घर्षण क्या होता है? घर्षण पढ़ा रही है, फिजिक्स का टॉपिक है घर्षण। तो घर्षण पढ़ाते समय उन इनमें से बताना है कि घर्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गलत है, कौन सा तरीका गलत है। देखो, हमारे जूते और ज़मीन के बीच होने वाले घर्षण के कारण ही हम चल पाते हैं। ये बिल्कुल ठीक है, जब हमारा जूता ज़मीन पर रखा जाता है और वो घिसता है, उन दोनों के बीच में जो जो घिसाव उत्पन्न होता है उसी को क्या बोलते हैं, घर्षण, और उसी के कारण क्या है, हम चल पाते हैं। तो ये तो बिल्कुल राइट आंसर है। ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंकी गई वस्तु घर्षण के कारण हमेशा हमारे पास ही वापस आती है। ब्रेक लगने पर, ये ब्रेक लगने पर रुक जाती है, गाड़ी रुक जाती है होगा। क्या है, गाड़ी रुक जाती है, गाड़ी रुक जाती है तो पहिए और सड़क के बीच में क्या हो गया, घर्षण हो गया, ये भी होगा। पेपर के बीच होने वाला, भैया ये हमारे एडिटर महोदय वास्तव में इसके लिए थोड़ा इसके ऑप्शन ही दे रखे हैं ऐसे। इसमें देखो क्या हो सकता है कि पेन, पेन और पेपर के बीच में, पेपर के बीच बीच होने वाले घर्षण के कारण ही क्या है, हम लिख पाते हैं, हम लिख पाते हैं। तो यहाँ से ये गलत है, बस इस पे आप पेन लिख लेना। क्या लिख लेना, पेन लिख लेना, पेन। क्या है, पेपर और पेन के बीच होने वाले घर्षण के कारण ही क्या है, हम लिख पाते हैं। और ये जो दे रखा है ऑप्शन नंबर बी, ये क्या होगा, ये हमारा गलत होगा। ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर की ओर, ऊपर फेंकी गई वस्तु घर्षण के कारण हमेशा वापस, ये गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा वापस आती है, ना कि घर्षण के। घर्षण का मतलब होता है घिसाव।
जब किसी दो वस्तुओं के बीच में घिसाव के कारण कोई कार्य हो रहा होता है उसको क्या बोलते हैं? घर्षण बोलते हैं। लेकिन अगर ये हो रहा है तो ये क्या है? ये गुरुत्वाकर्षण बल के, वो न्यूटन वाला नियम पड़ा है, सेब वाला सेब ऊपर से नीचे आता है, ऊपर ही क्यों नहीं जाता? तो वो ये वाली सिस्टम यही वाला होगा उसका। और ये दस किलो नहीं है, इसके आगे भैया पेन लिख लेना। पेन और पेपर के बीच होने वाले घर्षण के कारण ही हम लिख पाते हैं। ये हमारे थोड़े एडिटर महोदय कर देते हैं, थोड़ी उल्टी सीधी हरकतें। प्रश्न 22, सभी बड़े शहर सड़कों पर भारी संख्या में वाहनों के कारण पर्यावरण प्रदूषण की समस्या का सामना कर रहे हैं। ये बिल्कुल सही है कि जितने भी बड़े शहर हैं उनमें क्या है, वाहनों के कारण, सबसे ज़्यादा वाहनों के कारण पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है। पर्यावरण संरक्षण के लिए शहर के लोग व्यक्तिगत रूप से डैश के माध्यम से अपना सहयोग दे सकते हैं। तो किसके माध्यम से? जल्दी आंसर कीजिए, क्या इसका राइट आंसर होगा कि पर्यावरण प्रदूषण वाहनों के कारण ना हो, उसके लिए जो व्यक्ति हैं, जो लोग हैं, कैसे अपना योगदान दे सकते हैं। पर्यावरण सुरक्षित सीमा के लिए व्यक्तिगत वाहनों के इंजन की नियमित रूप से जांच करवाना, जांच करवाने से कोई पर्यावरण प्रदूषण थोड़ी ना कम होगा। व्यक्तिगत वाहन जैसे स्कूटर, कार आदि नहीं रख, अरे नहीं रखेंगे तो उनकी ज़रूरत है कैसे। अक्सर घर से बाहर जाने से बचना, हजारों काम होते हैं, डेली लोग ऑफिस जाते हैं तो ऐसा कुछ नहीं है कि घर से बाहर ना जाएंगे वो। आने जाने के लिए सार्वजनिक यातायात व्यवस्था का प्रयोग करना, जो सबके लिए यातायात व्यवस्था चली है उनका ही प्रयोग करना, हर काम के लिए अपने वाहन को लेकर ना जाना, यही क्या होगा हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा क्वेश्चन है ये? क्वेश्चन नंबर बाईस का क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर तेईस को देखते हैं। कक्षा पाँच का समीर, एक लड़का है, कक्षा पाँच में पढ़ता है, अक्सर समय पर पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका के पास दत्त कार्य जमा नहीं करता। दत्त कार्य का मतलब होता है होमवर्क जो होता है हमारा, वो जमा नहीं करता। इससे निपटने का सर्वोत्तम सुधारात्मक उपाय हो सकता है। तो इसके लिए शिक्षिका को सबसे अच्छा जो तरीका है वो क्या करना चाहिए, इनमें से आपको बताना है। तो आंसर कीजिए जल्दी, क्या होगा इसका सही आंसर। उसे खेल कूद की कक्षा में जाने से रोकना। खेल कूद की कक्षा में अगर जाने से रोकेंगे तो वो दत्त कार्य को जमा करने की बजाय और आक्रामक व्यवहार करने लग जाएगा और ज़्यादा परेशान करने लग जाएगा। अनियमितता के कारण पता करना और समीर को परामर्श देना, ये बिल्कुल ठीक है। क्या होगा, अगर समीर ऐसी हरकतें कर रहा है, वो दत्त कार्य नहीं जमा करता है, तो उसका क्या है, कारण पता करना चाहिए शिक्षिका को। कारण पता करके समीर को क्या है, परामर्श देना चाहिए, उसको समझाना चाहिए कि बच्चा ऐसे नहीं करना चाहिए, ये हरकतें गलत हैं और टाइम पर आपको होमवर्क करना चाहिए। तो ये सारी शिक्षिका की क्या होंगी, यही जिम्मेदारी होंगी कि उसे अनियमितता के कारण पता करना और समीर को परामर्श देना। तो राइट आंसर क्या होगा तेईस का, बी।
क्वेश्चन नंबर चौबीस पे चलते हैं। आंसर कीजिए आप लोग भी। चौबीस क्वेश्चन, वायु हर जगह है। प्रकरण पढ़ाते समय एक शिक्षक विद्यार्थियों से निम्नलिखित प्रश्न पूछता है। प्रश्न पूछता है। वायु प्रकरण, वायु हर जगह है। तो इसको पढ़ाते समय एक जो शिक्षक है वो निम्नलिखित प्रश्न पूछता है। एक, क्या मृदा में वायु है? क्या पानी के अंदर वायु है? क्या हमारे शरीर में वायु है? क्या हमारी हड्डियों में वायु है? ऐसे करके वो प्रश्न पूछ रहा है। शिक्षक शिक्षार्थियों से निम्नलिखित में से कौन सा कौशल विकसित करने का प्रयास कर रहा है? अब इन प्रश्नों को वो पूछ रहा है तो क्या है? जो विद्यार्थी है, छात्र है, वो क्या है? इनके उत्तर भी देने की कोशिश करेगा, उनको सोचने, सोचेगा, उसकी चिंतन शक्ति को बढ़ाएगा अपनी को। तो इसमें जो शिक्षक है वो कौन से कौशल को विकसित करने का प्रयास कर रहा है, वो आपको इसमें से आंसर देना है। किसमें से कर रहा है? तो किससे? अवलोकन कौशल का विकसित कर रहा है। क्या है? अवलोकन कौशल का विकास कर रहा है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस। एक कक्षा में औसत से कम वाले चार विद्यार्थी हैं। उन्हें अन्य विद्यार्थियों के समान लाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यू रचना सबसे प्रभावी होगी? मतलब जो अन्य बच्चे कर रहे हैं, ये चार बच्चे क्या है, उनसे हमेशा कम रह जाते हैं। उन्हें उन सारे बच्चों के, जैसे किसी क्लास में तीस बच्चे हैं, उसमें से क्या है, चार बच्चे अच्छा नहीं कर पाते विद्यार्थियों के समान लाने के लिए। अब उन्हें इनमें से जो छब्बीस जो बच्चे बचे, जो छब्बीस बच्चे बचे, इनके अगर समान लाना है तो हमें कौन सी व्यू रचना का प्रयोग करना चाहिए, ये इसमें पूछा गया है। तो बताइए कौन से, उनके अधिगम के कमजोर क्षेत्रों की पहचान कर रहा, उनके अनुसार सुधारात्मक उपाय उपलब्ध कराना, यह सुनिश्चित करना कि वह नियमित रूप से विद्यालय आए, उन्हें घर पर करने के लिए अतिरिक्त दत्त कार्य देने, अतिरिक्त दत्त कार्य कभी भी उपयुक्त नहीं होते, उन्हें अगली पंक्ति में बिठाना और उनके काम का लगातार पर्यवेक्षण करना। तो इसका जो राइट आंसर, जो सबसे अच्छा प्रभावी रचना, व्यू रचना जो है कि, अब प्रभावी का मतलब क्या होता है? प्रभावी का मतलब होता है जिसमें बच्चा इंटरेस्टेड हो। क्या है? जिसमें बच्चा रुचि ले, वही प्रभावी होता है। तो क्या है? उनके अधिगम के कमजोर क्षेत्रों की पहचान करना, वो क्यों नहीं पढ़ते हैं, कहाँ खोए रहते हैं, किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट है उनका, उसका पता लगाना तथा उसके अनुसार सुधारात्मक उपाय करना। अब जब उनकी परेशानी का पता लग जाएगा तो क्या है, उसको सुधार भी सकते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा पच्चीस का? ए।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस, एक संतुलित प्रश्न पत्र बनाने के लिए निम्नलिखित चरणों के क्रम में से कौन सा सही तरीका है? जल्दी बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। एक संतुलित प्रश्न पत्र, प्रश्न पत्र की व्यू रेखा आपने क्या है पढ़ी होगी, बीटीसी और डीएलएड डीएलएड में या फिर बीएड में पढ़ाते हैं, तो प्रश्न पत्र बनाने की सबसे अच्छी जो व्यू रेखा होती है वो क्या होती है? जल्दी आंसर कीजिए। क्या होगा इसकी सबसे अच्छी व्यू रेखा क्या होगी? डिजाइन तैयार करना, प्रश्न पत्र, अंक, क्या होगी सबसे अच्छी जो व्यू रेखा होगी? जल्दी आंसर कीजिए क्या होगी? डिजाइन तैयार करना, प्रश्न पत्र, अंक योजना तैयार करना, ये नहीं होगी। प्रश्न पत्र लिखना, उसका संपादन करना, ये भी नहीं होगी। प्रश्न लिखना, व्यू ब्लूप्रिंट रेखा तैयार करना, डिजाइन से मिल, ये भी नहीं होगी। इसका जो राइट आंसर होगा डिजाइन तैयार करना, ब्लूप्रिंट तैयार करना, प्रश्न पत्र, प्रश्न लिखना और उनका संपादन कर उनकी अंक योजना बनाना। तो राइट आंसर क्या होगा? डी, ये इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं, इसके ऑप्शन तो भाई बाद में ही मिलेंगे, क्वेश्चन ही इतना बड़ा है। एक कक्षा के अनुभाग आ को पेट्रोलियम और कोयले के भंडारों में युक्तकरण प्रकरण पढ़ाने के लिए मल्टीमीडिया कैप्सूल का प्रयोग किया गया, जबकि अनुभाग बा को ग्रीन बोर्ड पर आरेख बनाते हुए पढ़ाया गया। बाद में यह पाया गया कि अनुभाग आ विद्यार्थियों ने एक बेहतर सीमा तक प्रकरण को समझ लिया। ऐसा होने का कारण यह हो सकता है। देखो दो भाग, दो समूह बनाए गए, एक आ और एक बा। पहले समूह को क्या पढ़ाया गया? पेट्रोलियम और कोयले के भंडारों से युक्त प्रकरण पढ़ाने के लिए मल्टीमीडिया कैप्सूल का प्रयोग किया गया, जबकि अनुभाग को ग्रीन बोर्ड और आरेख बनाते हुए पढ़ाया गया। बाद में यह पाया गया कि अनुभाग जो आए आ विद्यार्थियों ने एक बेहतर सीमा तक प्रकरण को समझ लिया। ऐसा होने का कारण हो सकता है। तो ऑप्शन देखकर आंसर कीजिए कि जो आ वाले बच्चे हैं उनमें सबसे अच्छा उन्होंने क्यों किया। बहु उपागम दैनिक जीवन स्थितियों के अधिगम नज़दीक है, ये क्या ऑप्शन हुआ? मल्टीमीडिया सामग्रियों का प्रयोग अपेक्षाकृत अधिक मितव्ययी होता है, ऐसा नहीं है, मल्टीमीडिया तो और महँगा होता है, मितव्ययी नहीं होता है। दृश्य श्रव्य सामग्री बेहतर संधारण के लिए सभी इंद्रियों को शामिल करती है, ये हो सकता है। जैसे हम कोई चीज़ देखकर जल्दी सीखते हैं, अगर हम कोई चीज़ देख रहे हैं तो उसको क्या है हम जल्दी धारण करते हैं, जल्दी। जैसे कोई मूवी देख रहे हैं, मूवी क्या है हमें बहुत जल्दी याद हो जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सी होगा, कि देखकर या सुनकर हमें चीज़ें क्या है जल्दी याद होती हैं। ग्रीन बोर्ड एक अच्छी दृश्य सामग्री नहीं है, ऐसा नहीं है, लेकिन जो श्रव्य और दृश्य सामग्री है वो अच्छी है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखेंगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, कक्षा में पोषण प्रकरण का परिचय अधिक प्रभावी तरीके से देने के लिए एक शिक्षिका को डैश। बताइए किसकी ज़रूरत ज़्यादा पड़ेगी? पोष, कोई शिक्षिका है, वो क्या है, पोषण प्रकरण को प्रभावी तरीके से पढ़ाना चाहती है, उसको बच्चे को अच्छे से समझाना चाहती है कि किसमें पोषण है, किस चीज़ को हमें खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए। तो उसके लिए जो सबसे अच्छा उपाय वो क्या होगा, विद्यार्थी को अपने टिफ़िन बॉक्स खोलने खोलें और उस सामग्री को देखने के लिए कहना चाहिए तथा बाद में शिक्षक को व्याख्या करनी चाहिए। ये सबसे अच्छा तरीका होता है कि टिफ़िन बॉक्स खुलवाएँ और उसमें देखें कि क्या क्या है। सामग्री को देखने के लिए कहने चाहिए कि इसमें कौन सी सामग्री है, बाद में ये समझाना चाहिए कि इसमें कितना पोषण है, इसमें कितना है, इसमें कितना है, ऐसे करके समझाना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का जो आंसर होगा वो क्या होगा, ए। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे। प्रश्न उनतीस, तो आंसर कीजिए इसका। शामिल करना, इंगेज, खोजबीन करना, एक्सप्लोर, व्याख्या करना, एक्सप्लेन, विस्तार देना, एवैल्यूएट और मूल्यांकन करना, एवैल्यूएशन। एवैल्यूएट। विज्ञान की प्रभावी शिक्षण से जुड़े पाँच महत्वपूर्ण ईएस हैं। ये जो क्या है, पाँच ईएस है किसकी, विज्ञान की प्रभावी शिक्षण से जुड़े हुए। अब आगे देखते हैं, क्वेश्चन पढ़ते हैं। अंकुरण के लिए आवश्यक स्थिति की संकल्पना से जुड़े व्यावहारिक अनुभवों को विद्यार्थी को उपलब्ध कराते समय एक विज्ञान शिक्षक निम्नलिखित गतिविधियाँ कराने के लिए कहती है। मतलब अंकुरण पढ़ा रही है, उससे आवश्यक स्थिति में संकल्पना से जुड़े व्यावहारिक अनुभवों को, जो डेली प्रैक्टिकल जो अनुभव होते हैं उनको करने उपलब्ध कराते समय एक विज्ञान शिक्षिका निम्नलिखित गतिविधियाँ कराती है। अब गतिविधियाँ पढ़ेंगे, क्वेश्चन थोड़ा लंबा है तो गतिविधियाँ पढ़ेंगे। क्या है, बीज को रात भर पानी में रखें और उन्हें सूती गीले कपड़े में रखें। ठीक है, दो दिन बाद बीजों को अवलोकन करें और आए बड़े परिवर्तनों की रिकॉर्ड करें। आए परिवर्तनों को रिकॉर्ड करें। दो दिन बाद बीजों का अवलोकन करें और आए जो परिवर्तन उसमें हुआ हो उसको क्या है, रिकॉर्ड करें। पुस्तक पढ़ते पढ़ें और दिए गए कार्यपत्रांक वर्कशीट पर काम करें। मतलब इनका अंकुरण पढ़ा रही हैं कि बीज रात भर पानी में रखें और उन्हें सूती कप गीले कपड़े में में रखें फिर, है ना। दो दिनों तक बीज को अवलोकन करें और आए परिवर्तनों को रिकॉर्ड करें। इन सब का तो इसमें अब क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है।
शिक्षक शिक्षक द्वारा दी गई उपयुक्त गतिविधियों में इन पाँच में से कौन से शामिल नहीं है? अच्छा इनमें से तीन को देखो, देखने के लिए कह रहा है और जो दो शामिल नहीं है, इन पाँच में से शामिल नहीं है, ये बताने जो इनमें शामिल नहीं है। देखो कौन कौन से थे? शामिल करना, खोजबीन करना, व्याख्या करना और विस्तार देना। तो हमें क्या कर रहा है? बीज को रात भर पानी में भिगोए और सूती कपड़े में पहले क्या है? शामिल करना, यानी इंगेज करना, इंगेज्ड करना, मूल्यांकन करना। मूल्यांकन करना क्या होगा? उसके सूती कपड़े में, गीले कपड़े में रखें और दो उसको बाद में अवलोकन करें, तो ये क्या हो गया? मूल्यांकन करना। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सी, इंगेज और एक्सप्लोर। इंगेज और एक्सप्लोर क्या? शामिल करना और खोजबीन करना, ये दोनों क्या है? शामिल नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे। भारत में समृद्ध वनस्पति जात और प्राणी जात के बारे में पढ़ाने के बाद विद्यालय द्वारा प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान ले जाया जाता है। यह डैश में विद्यार्थियों की सहायता करेगा। मतलब भारत में समृद्ध वनस्पति जात और प्राणी जात के बारे में पढ़ाने के बाद कोई शिक्षक है, कोई शिक्षक है जो क्या करता है कि भारत में वनस्पति जात को और प्राणी जात को पढ़ाता है, उसको पढ़ाने के बाद क्या है, उसे रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान बच्चों को ले जाते हैं। तो वो क्या यह डैश विद्यार्थियों में सहायता करेगा, विद्यार्थियों की किस चीज़ में ये सहायता करेगा, ये आपको आंसर देना है। जल्दी बताइए क्या है इसका आंसर, आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताएँ। आज के लिए इतना ही रखेंगे। क्लास कैसी लगी ज़रूर बताएँ कमेंट करके, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.